साथियों, यदि आप यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस या बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बार बार परीक्षाओं में देखने को मिलते हैं उसे लेकर के हम आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। देखिए, पहला प्रश्न इस प्रकार दिया गया है कि महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही कौन चुना गया? तो आप जानते हैं विनोबा भावे जो थे वो महात्मा गांधी द्वारा जो व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन था उसके प्रथम सत्याग्रही चुने गए थे, जबकि द्वितीय सत्याग्रही का नाम पूछे तो आप लिखेंगे जवाहरलाल नेहरू जी। अगला प्रश्न दिया गया है कि मुस्लिम लीग की स्थापना सन 1906 में हुई थी, कहाँ पर? मुंबई में, लाहौर में, ढाका में, दिल्ली में। तो आप जानते हैं कि 30 दिसंबर 1906 को ढाका में नवाब वकार उल मुल्क की अध्यक्षता में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनाने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, तो इसलिए ढाका विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्न में से कौन सी पुस्तक बंगाली देशभक्ति की बाइबल मानी जाती है? तो आनंद मठ जो है वह बंगाली देशभक्ति की बाइबल मानी जाती है, जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित है। अगला प्रश्न है कि निम्न में कौन मध्यम मार्गी नहीं था? तो बाल गंगाधर तिलक जो थे, बाल गंगाधर तिलक जो थे वो मध्यम मार्गी नहीं थे। बाल गंगाधर तिलक लाला लाजपत राय तथा बिपिन चंद्र पाल कांग्रेस के गरम दल से संबंधित थे। ये लाल बाल पाल के नाम से भी प्रसिद्ध हुए थे। लाल बाल पाल कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक बाल थे और लाला लाजपत राय जो थे वो लाल थे और बिपिन जो, पाल जो हैं, चंद, बिपिन चंद्र पाल या पाल नाम से प्रसिद्ध हुए थे। इन्हीं तीनों लोगों को लाल बाल पाल के नाम से संबोधित किया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, तो विकल्प डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो थे वो आपका विकल्प डी सही होगा, बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अट्ठाईस बारह अठारह सौ पचासी को बम्बई में ग्वालियर टैंक स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में संपन्न हुआ, जिसकी अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। इनके प्रथम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, अठारह सौ पचासी में इसका गठन हुआ मुंबई में, व्योमेश चंद्र बनर्जी उस समय अध्यक्ष थे। अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में हुआ था और इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। अठारह सौ सतासी में मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी थे। अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में जॉर्ज यूल थे। अठारह सौ नवासी में बम्बई में सर विलियम वेडरबर्न थे। अठारह सौ नब्बे में कलकत्ता में फिरोज शाह मेहता जी थे अध्यक्ष। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो आप जानते हैं इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। 1922 में गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन वापस लिया था। चौरा चौरी चौरा हिंसा के कारण जो सत्याग्रह आंदोलन था 1922 में, उसे गांधी जी ने बारह वापस ले लिया था। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सर्वप्रथम किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने सर्वप्रथम महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से संबोधित किया था। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे है? तो वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय जो है वो स्वामी दयानंद सरस्वती जी को है। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? दादा भाई नौरोजी ने अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था।
अब देखिए सूची एक व सूची दो को मिलाएं तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है, तो विकल्प एक आपका सही होगा। लॉर्ड डलहौजी जो थे व्यपहरण का सिद्धांत ये प्रसिद्ध थे। लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो थे उनका संबंध था सती प्रथा का निषेध से। लॉर्ड रिपन जो थे इनका स्वायत्त शासन से संबंध था और लॉर्ड कर्जन जो थे वो बंगाल का विभाजन से संबंधित हैं, इसलिए विकल्प आपका एक सही होगा। धन्यवाद।